किसान भाईयो नमस्कार स्वागत आपका हमारी यूटूब चेनल स्मार्ट एग्रिकल्चर में इस वीडियो में हम मद्य प्रदेश के मोसम के बारे में बात करेंगे किसान भाईयो पिछले 24 गंडों के दोरान प्रदेश के कई चेतरों में बरसात हुई लेकिन अबी भी प्रदेश के अधिक तर चेतरों के किसानों को बारिस का बेसबड czyli से इंतजा रहे क्योंकि अब जून का तीसरा सब्दा खत्म होने वाला है और अभी भी प्रदेश के अधिकतर चेतरों में बारे से नहीं हुई है तो मौसम बाग के अनुसार अब मद्य परदेश में मानसून के एंटरी हो चुकी है और कुछ दिनों में ये मानसून पूरे मद्य परदेश में फैल जाएगा जिसके बाद मानसून की जमाजम जोरदार बारिस होगी तो इस वीडियो में हम आगे विस्तार से मद्य परदेश के मौसम के बारे में बात करेंगे मतलब की परदेश के कौनसे जिले में कब तक मानसून आएगा और परदेश के अधिकतर जिलों में फसलों की बुआए कब से सुरू हो सकती है तो मद्य परदेश के मौसम के नए अपडेट के लिए आप वीडियो को बिना स्कीप के अंतर तक जरूर देखिए और आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो नीची देगे लालक्षरो के सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दीजिए और उसके पास में जो गंटी के निचान आया है उसे भी जरूर दबा दीजिए ताकि हम जैसे नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिपिकिसन आपको तुरंत मिल जाए किसान भाई यो अब अगर परदेश के मौसम अपडेट के बारे में बात करें तो इस समय पर 6 वेडर सिस्टम एक्टिव हैं जिसकी वज़े से रोज मध्य परदेश में बारिश का सिल्चला बना हुआ हैं इस समय पर एक पस्चिमी विकसोब उत्तर पाकिस्तान और उससे लगे उत्तर भारत पर सक्री हैं इसके लवा एक पूर्व पस्चिमी ट्रप लाइन बिहार से होते हुए मनेपूर तक बनी हुई हैं इसके लवा एक दक्सिन पस्चिमी राजस्तान पर हवा के उपरी बाग में एक चक्रवात बना हुआ हैं और एक चक्रवाद से लेकर अरब सागर तक एक ट्रप लाइन बनी हुई हैं इसके लावा उत्तर दक्षिन ट्रप लाइन पूर्वी बिहार से ओडिशा तक बनी हुई हैं और हल्यान्या के उपर भी अवा के उबरी बाग में चक्रवाद बना हुआ हैं किसान भाईयो इन छे मोसम पणालियों के कारण ही वातावरण में नमी आ रहे हैं और प्रदेश में रोज बारिस हो रहे हैं किसान भाईयो अब अगर मानसून अपडेट के बारे में बात करें तो मोसम विबाग के अनुसार इस समय पर दक्षिन पश्चिम मानसून खंडवा के असपास बना हुआ है किसन भायो मानसून की एंट्री हर्दा और बेतुल के राष्टे से हुई थी लेकिन इस समय पर मानसून खंडवा के असपास है और आज इसके आगे बढ़ने की संभावना है किसन भायो मोसम विपा की माने तो 19 जून को मानसून बोपाल जबलपूर और इंदोर में दस्टक दे सकता है और इंदोर में सब्ता के अंत में पांच दिनों में अच्छी बारी सोच होने की संभावना है और फिर जुलाई और अगस्त मैने में और सत वर्षा का कोटा पुरा हो जाएगा इसके अलावा 22 जून से लेकर 24 जून के बीच में मानसून ग्वालियर और चंबल संभाग में दस्टक दे सकता है नतलब की 24 जून के आसपास प्रदेश के उतरी जिलो बिंड मुरेना ग्वालियर धतिया शोपूर शिवपूरी गुना असोग नगर निवारी टिकमगर चतरपूर इन जिलो में बारिस हो सकती है इसके अलावा मानसून एंटर हो सकता है जिसकी वज़े से इन जिलो में अच्छी बारिस हो सकती है तो किसान भायो अब अगर फसलों की बुवाई के बारे में बात करें तो इस समय पर कुछ चैतरों में फसलों की बुवाई शुरू भी हो चुकी है लेकिन अधिकतर चैतरों की किसान वसलों की बुवाई होने की पूरी पूरी संभावना है तो किसान भाई यो यह थी मिद्य परदेश के मौसम की जानकरी आप परदेश के कौन्ची जिले से बिलों करते हैं और अभी आपके जिले में मौसम की क्याश टेती हैं कमेंट करके अब इससे बताईए वीडियो सब्सक्राइब जरूर करें चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में जय जवान जय किसान